हेलो बच्चों, nav bharti परिवार में आपका स्वागत है। आज हम पढ़ेंगे class 12 कक्षा बारह का विषय political science, राजनीति विज्ञान। और राजनीति विज्ञान की जो आपकी पुस्तक है खंड ए, राजनीति विज्ञान की मूल अवधारणाएं की इकाई चार, भारतीय राजनीति के उभरते आयाम का अध्याय पहला, जिसका नाम है नियोजन और विकास नीति आयोग। तो चलिए बच्चों शुरू करते हैं हमारा अध्याय नियोजन और विकास नीति आयोग। नीति आयोग ये क्या है? राष्ट्रीय भारत परिवर्तन संस्थान है। नीति आयोग केंद्र सर, केंद्र सरकार द्वारा 1 जनवरी 2015 को गठित किया गया, यानी कि इसका गठन कब हुआ? 1 जनवरी 2015 को नीति आयोग का गठन हुआ और केंद्र सरकार के द्वारा किया गया। यह पूर्ववर्ती योजना आयोग योजना आयोग का गठित किया गया। यह पूर्ववर्ती योजना आयोग का स्थान लेगा और जो नीति आयोग है वो किसका स्थान लेगा? पूर्ववर्ती यानी कि जो पहले से जो बना हुआ है योजना आयोग उसका स्थान लेगा। नीति आयोग सरकार के थिंक टैंक के रूप में काम करेगा और जो नीति आयोग है वो क्या काम करेगा? गवर्नमेंट या सरकार के थिंक टैंक के रूप में काम करेगा तथा उसे निर्देशात्मक एवं नीतिगत गतिशीलता प्रदान करेगा। योजना आयोग क्या है? योजना आयोग विधि द्वारा निर्मित एक गैर संवैधानिक निकाय था जिसका गठन 1950 में किया गया था। कब किया गया था? 1950 में। भारत में नियोजन तथा विकास की दिशा में प्रथम प्रयास 1934 में एम एम विश्वेश्वरैया की पुस्तक प्लान्ड इकोनॉमी फॉर इंडिया द्वारा किया गया। इस पुस्तक में उन्होंने आशा प्रकट की कि प्रस्तुत योजना से आगामी 10 वर्षों में राष्ट्रीय आय दुगनी की जा सकती है। कालांतर में 1944 में बंबई योजना, श्री मन्नारायण की गांधीवादी योजना, एम एन राय की जन योजना, 1950 में जयप्रकाश नारायण की सर्वोदय योजना भी इस दिशा में किए गए एक सार्थक प्रयास थे। अब हम देखेंगे बच्चों कि नियोजन क्यों, नियोजन के क्या उद्देश्य, यानी कि नियोजन क्यों किया जाता है और इसके क्या-क्या उद्देश्य होते हैं। नियोजन यानी कि प्लानिंग क्यों की जाती है, इसके क्या-क्या एम्स होते हैं, क्या उद्देश्य होते हैं, वो हम देखेंगे। संसाधनों का समुचित उपयोग जिससे इसके अपव्यय को रोककर राष्ट्रीय विकास किया जा सके, यानी कि क्यों किया जाता है नियोजन? ताकि संसाधन जो उपलब्ध है उनका अच्छी तरीके से उपयोग किया जा सके और इनके अपव्यय को रोककर राष्ट्रीय राष्ट्र का विकास किया जा सके, यानी संसाधनों को अच्छी प्रकार से उनका आवंटन किया जाए, उनका उपयोग किया जाए, जिससे क्या हो, उन वो जो वेस्ट हो रहे हैं, जो संसाधन ऐसे ही व्यर्थ जा रहे हैं, अपव्यय हो रहा है उनका, उसे रोक दिया रोक दिया जाए या उनको उसके अपव्यय को कम किया जा सके और राष्ट्रीय विकास में राष्ट्रीय विकास को बढ़ाया जा सके।
देश में व्याप्त बेरोजगारी दूर कर लोगों को सार्वजनिक एवं निजी क्षेत्र में अधिकाधिक रोजगार के अवसर सृजित करना। और नियोजन क्यों किया जाता है, क्या उद्देश्य होते हैं कि जो देश में जो व्याप्त जो बेरोजगारी है उसे दूर किया जा सके, लोगों को सार्वजनिक एवं निजी क्षेत्र में अधिकाधिक रोजगार के अवसर सृजित किए जा सके, इसके लिए नियोजन किया जाता है, इसके ये ये उद्देश्य होता है। तीसरा है कौशल विकास, देश के नागरिकों की सुषुप्त प्रतिभा को जागृत कर उन्हें परंपरागत कौशलों को नवीनीकृत रूप में विकसित करना, यानी कि जो कौशल योजना चल रही है जिसमें युवाओं को, युवा जो बालक बाल जो होते हैं, बालक को, बालक या बालिका होती है, बालिका को सिलाई वगैरह कढ़ाई वगैरह सिखाई जाती है और बालकों को कंप्यूटर ऑपरेट करना, ऐसी जो चीज़ें सिखाई जाती हैं वो क्यों सिखाई जा रही है? ताकि उनके कौशलों में, कौशल में वृद्धि की जा सके या उन्हें आत्मनिर्भर बनाया जा सके। तो नियोजन के ये उद्देश्य हैं। चौथा है आर्थिक असमानता कम करना भी नियोजित विकास का प्रमुख हिस्सा है। यानी आर्थिक असमानता है कि जो अमीर लोग तो ज़्यादा ही अमीर होते जा रहे हैं और गरीब लोग ज़्यादा गरीब होते जा रहे हैं, तो इस आर्थिक असमानता को दूर करना क्या है, नियोजन का उद्देश्य है। गरीब व अमीर के मध्य आर्थिक आधार पर दूरियां कम करना नियोजन का उद्देश्य है। संपूर्ण राष्ट्र का विकास करना नियोजन का उद्देश्य है। नियोजन के माध्यम से सभी प्रांतों व क्षेत्रों का संतुलित विकास किया जाना ही प्रमुख लक्ष्य है। आय में वृद्धि, नियोजित प्रयासों से उत्पादन के अवसर बढ़ेंगे और आय में इससे क्या होगा, नियोजन से क्या होगा, आय में वृद्धि होगी, नियोजित प्रयासों से उत्पादन के अवसर बढ़ेंगे, लोगों को रोजगार भी मिलेगा, उनकी आय में वृद्धि होगी, जिससे राष्ट्रीय आय में स्वाभाविक वृद्धि संभव होगी। यानी कि अगर कोई व्यक्ति तरक्की करेगा तो देश भी तरक्की करेगा। जैसे अगर कोई व्यक्ति अगर अच्छा कमाएगा, उसकी अच्छी आय होगी तो उसका जीवन स्तर भी ठीक हो जाएगा और इससे देश को भी लाभ होगा, वो टैक्स वगैरह पे करेगा तो उससे भी देश भी आगे बढ़ेगा। सामाजिक उन्नति भी नियोजन का प्रमुख उद्देश्य है, यानी कि नियोजन का उद्देश्य प्रमुख क्या है, सामाजिक उन्नति भी इसका उद्देश्य है। व्यवस्थित विकास से लोगों का जीवन स्तर व यह प्रक्रिया संपूर्ण समाज को प्रगति की राह पर लेके जाएगी। यानी कि क्या होगा, नियोजन से क्या होगा, सामाजिक उन्नति होगी, व्यवस्थित विकास से लोगों का जीवन स्तर सुधरेगा और यह प्रक्रिया संपूर्ण समाज को कहाँ पे लेके जाएगी, प्रगति की राह पर, उन्नति की राह पर लेकर जाएगी। राष्ट्रीय आत्मनिर्भरता को संभव बनाने में नियोजन का महत्वपूर्ण योगदान है। जीवन के हर क्षेत्र में व्यवस्थित प्रयासों से उन्नति स्वाभाविक है, जो आगे चलकर राष्ट्रीय उन्नति व आत्मनिर्भरता में परिवर्तित होगी। सत्ताधारी दल द्वारा जनता से किए गए वादों को पूर्ण करने के नियोजित प्रयासों के लिए भी योजना निर्माण किया जाना आवश्यक है। यानी कि पहले से जो सत्ताधारी दल जो जनता के द्वारा किए किए गए जो वादों को पूरा करने के लिए जो वादा करते हैं, उनके लिए नियोजित प्रयासों के लिए भी क्या करना चाहिए? योजना निर्माण को, योजना निर्माण किया जाना बहुत ही महत्वपूर्ण है। यानी कि कोई योजना ही नहीं है तो फिर वो जनता के वादों को कैसा पूरा करेगा? तो ये गलत है। सत्ताधारी दलों के लिए भी मतलब जनता को जो उन्होंने जो वादे किए उनके लिए भी पूर्ण करने के लिए जो नियोजित प्रयास होते हैं, उनकी भी योजना या रूपरेखा तैयार होनी चाहिए। आर्थिक मामलों में सरकार की भूमिकाओं को स्पष्ट करने व संसाधनों के समुचित उपयोग के उद्देश्य से नियोजन एक स्वाभाविक प्रक्रिया है। जन कल्याण के कार्यों को करने की क्षमता, क्षमताएं भी नियोजन से ही विकसित होती है। तो ये हमने देखे नियोजन के उद्देश्य, यानी कि प्लानिंग के उद्देश्य। अब हम देखेंगे भारत में नियोजन के लक्षण। भारत एक लोकतांत्रिक देश है, यानी कि भारत में क्या है? लोकतंत्र है और किसका शासन है? जनता के द्वारा, जनता में से जनता के लिए शासन है। तो क्या है? भारत में क्या है? भारत क्या है? एक लोकतांत्रिक देश है, जहाँ केंद्र व राज्यों में सरकारों का शांतिपूर्ण चुनावी प्रक्रिया द्वारा बदलाव स्वाभाविक स्वरूप धारण कर चुका है। यानी कि केंद्र और राज्यों की सरकार किसके द्वारा चुनी जाती है? जनता के द्वारा चुनी जाती है और जनता अपनी मर्जी से उन्हें चुनती है। सत्ता परिवर्तन के साथ सत्ताधिकारी राजनीतिक दल या दलों के गठबंधन की नीतियां राष्ट्रीय नियोजन व उसकी प्रकृति को भी प्रभावित करती है। यानी कि जिस प्रकार सत्ता बदलती है उस प्रकार नियोजन की प्रक्रिया भी बदलती रहती है, या जो नियोजन होते हैं, जो योजनाएं होती है वो भी बदलती है, जो कि उसकी प्रकृति को क्या करती है? प्रभावित करती है। नीति निर्माण व नियोजन की इस प्रक्रिया में राष्ट्रीय हित कभी भी गौण नहीं हुआ है। संवैधानिक मूल्यों के अनुरक्षण को भी ध्यान में रखा गया है। अब हम देखेंगे अब हम देखेंगे अच्छा नियोजन कैसा होता है और अच्छा नियोजन यानी कि जो गुड प्लानिंग होती है वह राष्ट्र की समृद्धि का प्रतीक होती है और वो किस प्रकार होती है। तो अगर नियोजन होगा यानी कि हमारी पहले से प्लानिंग होगी तो क्या होगा? उपलब्ध संसाधनों का अधिकतम उपयोग होगा, यानी कि जो उपलब्ध संसाधन है उनका प्रयोग हम अच्छे प्रकार से कर पाएंगे और उनका अपव्यय रोका जा सकता है। औद्योगिकरण में क्रम क्रमबद्ध वृद्धि होगी। कृषि एवं पशुपालन का समानांतर विकास होगा, यानी कि हमारे देश में क्या है, कृषि जो पिछड़ती जा रही है वो क्या होगा, उसका भी पशु कृषि और पशुपालन का क्या होगा, समानांतर विकास होगा। इलेक्ट्रॉनिक्स एवं संप्रेषण क्षेत्र में तीव्र गति से आगे बढ़ना और इससे हम आगे बढ़े हैं, बढ़ेंगे। शासकीय कार्यतंत्र नौकरशाही में पारदर्शिता लाना और शासकीय जो कार्यतंत्र होता है, जो नौकरशाही होती है, उनमें क्या आ जाएगी, पारदर्शिता आ जाएगी नियोजन से। भौगोलिक दृष्टि से वंचित क्षेत्रों में निवेश को प्राथमिकता देकर क्षेत्रीय असंतुलन दूर करना।
शिक्षा के क्षेत्र का आधुनिकीकरण व प्रसार करना, यानी कई जो, जैसे अगर कोई शहर है तो उसमें बच्चे पढ़ रहे हैं, लेकिन कई गांव आज भी ऐसे हैं जिनमें क्या हो रहा है कि शिक्षा वहां तक नहीं पहुंच पा रही है। तो नियोजन से क्या होगा, शिक्षा के क्षेत्र का आधुनिकीकरण होगा और वह बहुत मतलब जो जिन लोगों तक शिक्षा नहीं पहुंची है उन भी, उन तक भी वह पहुंच पाएगी। बौद्धिक क्षमता का समुचित समुचित उपयोग होगा, यानी कि उसका उचित उपयोग। कौशल विकास पर ध्यान देने का नवीनतम लक्षण हमारी नियोजन प्रक्रिया का हिस्सा रहे। अब हम देखेंगे बच्चों कि नियोजन का विकास से संबंध, कि नियोजन का विकास से क्या संबंध है। आर्थिक क्षेत्र में नियोजन का लक्ष्य राष्ट्रीय विकास है, यानी कि आर्थिक आर्थिक क्षेत्र में क्या होता है, नियोजन का प्लानिंग का लक्ष्य क्या होता है, प्लानिंग का राष्ट्रीय विकास करना। सहभागी तथा उत्तरदायी प्रबंधन विकास की प्रथम सीढ़ी होती है, यानी कि सहभागी एक सब एक साथ मिलकर काम करे और उत्तरदायी यानी कि रेस्पॉन्सिबल प्रबंध क्या होता है, विकास की प्रथम सीढ़ी है। और नियोजन संसाधनों व प्रशासन को सहभागी व उत्तरदायी बनाता है। पई पणधिकर व क्षीर सागर ने विकास के लिए नीति निर्माणकर्ता के दृष्टिकोण की अभिवृत्ति, परिवर्तनशील परिणाम प्रदाता, सहभागिता एवं कार्य के प्रति समर्पणवादी होना आवश्यक माना है। महात्मा गांधी नियोजन का लक्ष्य अंतिम व्यक्ति का विकास कर संसाधनों के विकेंद्रीकरण को प्राथमिकता देते हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का सबका साथ सबका विकास का नारा इसी अवधारणा को सुदृढ़ सुदृढ़ करता है। विकास के मायने लोगों के जीवन स्तर में उन्नति से है, यानी कि विकास के क्या है, विकास का मायना क्या है, लोगों का जीवन स्तर जीवन स्तर में उन्नति करना। आज हम दुनिया के अग्रणी देशों के साथ खड़े नजर आते हैं तो कहीं ना कहीं नियोजित विकास विकास की हमारी रणनीति सफल नजर आ रही है। विकास के नियोजित प्रयासों में 1950 से 2015 तक योजना आयोग ने अपनी केंद्रीय भूमिका निभाई है। 2015 में योजना आयोग के स्थान पर नीति आयोग विकास के नियोजित प्रयासों का नेतृत्व कर रहा है। अब हम देखेंगे बच्चों नीति आयोग गठन के क्या-क्या आधार है। तो विकास में राज्यों की भूमिका को सक्रिय बनाना, राष्ट्रीय विकास में राज्य सहकारी संघवाद के समान सदस्य के रूप में योगदान देंगे। देश में विद्यमान बौद्धिक संपदा का समुचित दोहन कर उन्हें पलायन से रोकना तथा सुशासन में उनकी भागीदारी सुनिश्चित करना। विकास के लक्ष्यों को प्राप्त करने हेतु केंद्र एवं राज्यों का साझा मंच तैयार करना। राज्यों की आवश्यकताओं को विभिन्न मंत्रालयों के मध्य संप्रेषण अभाव दूर कर प्रक्रियागत स्वरूप में हल करना। इसके उद्देश्य क्या है, मतलब योजना आयोग को, योजना आयोग की जगह नीति आयोग स्थापित करने का क्या उद्देश्य है या नियोजन के क्या-क्या उद्देश्य हैं।
राष्ट्रीय उद्देश्यों को दृष्टिगोचर रखते हुए राज्यों की सक्रिय भागीदारी के साथ राष्ट्रीय विकास प्राथमिकताओं, क्षेत्रों और रणनीतियों का एक साझा दृष्टिकोण विकसित करेगा। नीति आयोग का विजन, उसका उद्देश्य प्रधानमंत्री और मुख्यमंत्रियों को राष्ट्रीय एजेंडा का प्रारूप तैयार कर सौंपना है। राज्यों के साथ सतत आधार पर संरचनात्मक सहयोग की पहल और प्रशासनिक तंत्र के माध्यम से सहकारी संघवाद को बढ़ावा देना, ग्राम स्तर पर विश्वसनीय योजना निर्माण के लिए ढांचागत विकास की पहल करना। नीति आयोग यह सुनिश्चित करेगा कि जो क्षेत्र विशेष रूप से उसे सौंप गए सौंपे गए हैं, उसकी आर्थिक कार्यनीति और नीति में राष्ट्रीय सुरक्षा के हितों को शामिल किया जाए। समाज के उन वर्गों पर विशेष ध्यान देना जिन पर आर्थिक प्रगति से उचित प्रकार से लाभान्वित नहीं हो पाने की संभावनाएं बनी रहती है। विकास की दीर्घकालीन नीतियाँ नीतियाँ तैयार की जाएंगी। इन नीतियों की निरंतर समीक्षा एवं मध्यावधि संशोधन भी किए जाएंगे। देश के बुद्धिजीवी एवं संस्थानों संस्थाओं को राष्ट्रीय विकास की भागीदारी में सक्रिय किया जाएगा। इनके परामर्श एवं योजनाओं को राष्ट्र निर्माण में प्रयुक्त किया जाएगा। विकास के एजेंडे में तेजी लाने के उद्देश्य से अंतर क्षेत्रीय एवं अंतर विभागीय मुद्दों के समाधान के लिए एक साझा मंच प्रदान किया जाए। सुशासन तथा सतत में सतत व न्याय संगत विकास की सर्वश्रेष्ठ कार्य कार्यप्रणाली विकसित कर अनुसंधान व अध्ययन द्वारा परिणामों पर पहुंचना। कार्यक्रमों तथा नियोजन के क्रियान्वयन के लिए प्रौद्योगिकी उन्नयन एवं क्षमता निर्माण पर जोर दिया जाएगा। राष्ट्रीय विकास कार्यक्रम और इन उद्देश्यों की प्राप्ति के लिए अन्य आवश्यक गतिविधियां संपादित करना। अब हम देखेंगे बच्चों की नीति आयोग का गठन कैसे हुआ है, इसमें कितने सदस्य होते हैं और किस प्रकार होते हैं। तो पहला होता है अध्यक्ष, कौन होता है इसका? प्रधानमंत्री होता है। सदस्य गवर्निंग परिषद और काउंसिलिंग काउंसिल, समस्त राज्यों के मुख्यमंत्री, केंद्र शासित प्रदेश जहां विधानसभाएं हैं के मुख्यमंत्री व अन्य केंद्र शासित प्रदेशों के उप राज्यपाल। क्षेत्रीय परिषदें, एक से अधिक राज्यों को प्रभावित करने वाले क्षेत्रीय मसलों पर विचार व निर्णय हेतु विशेष अवधि के लिए क्षेत्रीय परिषद गठन का प्रावधान है। ये परिषदें भी प्रधानमंत्री के निर्देश पर कार्य करेगी तथा संबंधित राज्यों के मुख्यमंत्री व केंद्र शासित प्रदेशों के मुख्यमंत्री उपराज्यपाल बैठक में भाग लेंगे। बैठकों की अध्यक्षता नीति आयोग के उपाध्यक्षों या प्रधानमंत्री का कोई प्रतिनिधि करेगा। प्रधानमंत्री द्वारा मनोनीत सदस्य जो अपने क्षेत्र में विशेष योग्यता व जानकारी रखते हो और पूर्णकालिक पदाधिकारी। उपाध्यक्ष प्रधानमंत्री द्वारा नियुक्त, पूर्णकालिक सदस्य दो, आंशिक सदस्य दो, बौद्धिक संपदा समूह से आवश्यकता अनुसार पदेन सदस्य। केंद्रीय मंत्री परिषद के चार सदस्य जो प्रधानमंत्री द्वारा नियुक्त किए जाते हैं। मुख्य कार्यकारी अधिकारी सचिव स्तर का अधिकारी होगा सचिवालय।
तो बच्चों, आज हमने हमारा अध्याय पढ़ा नियोजन और विकास नीति आयोग। बच्चों, हमारा अध्याय कंप्लीट हो चुका है। अगली वीडियो में मिलते हैं बच्चों अगले चैप्टर के साथ। तब तक के लिए थैंक यू सो मच.